वेलकम. आज हम कक्षा दो का जो गणित है उसका चैप्टर नंबर सात क्या है, जैसे कि आप देख रहे हैं चैप्टर नंबर सात है फटाफट जोड़। फटाफट का मतलब क्या होता है? जल्दी से जोड़ करना। जोड़ तो आपको आता है ना, जोड़ का मतलब होता है कोई भी दो या तीन या ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ को मिला देना। तो फटाफट का मतलब है जल्दी से उनको मिलाकर बताना, ठीक है। इसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले एक खेल है, इस पे लिखा है चितपट खेल, जिस खेल का न, क्या नाम है, चितपट खेल। जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये आप किसी भी चीज़ से खेल सकते हो, कंकड़ से, बीज से, बटन से, या फिर आपके पास एक या दो रुपए का सिक्का है तो उससे तो और भी अच्छे से खेल सकते हो। तो आपने अपने अनुसार, जैसे मैं बटन पे उदाहरण बता रही हूँ, ये बटन दिख रहा है तो ये बटन जैसे सीधा गिर गया तो इसको आप बोल दोगे चित। ये पहले आपने ग्रुप में मिलकर ये बताना है और इसको आप बोल दोगे पट, ठीक है। तो इस तरह से डिसाइड करना है। जैसे ये बीज है, दूसरा आप देख रहे हो ये बीज दिख रहा है, अगर बीज का मुंह ऐसे ऊपर खुले वाला पड़ गया तो इसको आप बोल दोगे चित, और ये उल्टा पड़ जाता है तो इसको पट। पट का मतलब उल्टा पड़ जाना, ठीक है। इस तरह से आप बना लोगे। पैसे हैं तो पैसों को तो आपको पता ही है कौन सा साइड चित है कौन सा पट, किसी को भी बना सकते हो। तो इसमें आपने क्या करना है, एक ग्रुप बनाना है। जैसे मान लो आपके पास आपकी क्लास में या घर के आसपास आप आठ बच्चे हो तो आप दो ग्रुप बना लोगे, चार चार के दो ग्रुप बना लिए, ठीक है। तो अब आपने क्या करना है, आ, कोई भी एक संख्या ले लोगे, अपने अनुसार सिलेक्ट कर लोगे। जैसे आपने संख्या ले ली है पाँच, पाँच की संख्या पे खेलोगे तो क्या करेगा, आ, सरकंडे ले लिए या पांच आपने कंकड़ ले लिए या पांच बीज ले लिए या पांच बटन ले लिए। अब हमने पांच बटन ले लिए जैसे, ठीक है। तो अब ये एक ग्रुप में क्या है, चार बच्चे हैं, जैसे कि ये मैं दिखा रही हूँ, ये जैसे ये चार बच्चे बैठे हैं, दूसरी ग्रुप के दूसरी तरफ होंगे, तो ये चार बच्चे हैं। तो इन्होंने क्या किए, पांच बटन ले लिए हैं। तो पहले एक बच्चा, जैसे इसकी बारी है, ये उस बटन को उछालेंगे, पांचों बटन को एक साथ उछालेंगे। जैसे मान लो इन्होंने ये उछाला, ये आ गए, तो आपने मान लो इसको चित मानना है, इसको पट, तो इसमें कितने चित हैं, एक दो तीन, तीन चित हो गए, और पट कितने हैं, दो। तो इसको लिखोगे तीन जमा दो पाँच। अब ये जिस बच्चे ने उछाला है, मान लो उस लड़की का नाम रेनू है तो रेनू लिख दोगे। ये देखो नीचे तालिका बनाई हुई है, एक तालिका बनानी है। जैसे पहले रेनू नाम की लड़की ने उछाला है, दो बार चित आए हैं, तीन बार पट आए हैं, टोटल कितने हो गए? कुल पाँच। फिर दूसरा लड़का का कोई भी नाम हो सकता है, आप अपना नाम लिखोगे, जितनी बार चित आए हैं, जितनी बार पट आए हैं और उसको लिखोगे टोटल कितने हो गए। तीसरी बार किया है, उसके तीन बार चित आए हैं, दो बार पट आए हैं और टोटल पाँच हो गए। ठीक है, इस तरह से आप सबके लिखते जाओगे। मान लो अगर आपके ये दो बार चित, तीन बार पट और इसके सोहन के भी दो बार तीन चित और तीन बार पट आ जाए तो वो उसको रिपीट नहीं करेगा, एक ही संख्या को दो बार नहीं लिखना है, फिर वो दोबारा से खेलेगा। ठीक है, इस तरह से आपने खेलना है। और ये चीज़ क्या है, आपने आ, किसी भी चीज़ से खेल सकते हो, बटन हो गए, बीज हो गए, या डंडियाँ हो गई, सरकंडे हो गए, या कुछ भी किसी भी चीज़ से खेल सकते हो। जब एक टीम की बारी ये ख़त्म हो जाती है, फिर दूसरी टीम की यहाँ अपना नाम लिखेंगे, यहाँ जितनी बार चित्त आए हैं प्लस पट आए हैं और उनका कुल लिखोगे। ठीक है, इस तरह से ये काम करना है। इसी के साथ में थोड़ा सा और देखोगे, यहाँ मैं दिखा रही हूँ, यहाँ लिखा हुआ है, ये देखो यहाँ बॉक्स है एक दो तीन चार, चार नीले रंग के हैं और चार पीले रंग के हैं, टोटल कितने हो गए आठ। ठीक है, यहाँ पर क्या है, ये हरे रंग के कितने, एक दो तीन चार पाँच, पाँच लिखा हुआ है और तीन लाल है, आठ हो गए। उसके बाद यहाँ देखो ये नीले रंग के छः है और दो पीले हैं, आठ हो गए। ये क्या है, सात वो है, एक लाल है, आठ हो गए। ठीक है, इसी तरह यहाँ पर देख पा रहे हो आप कितने हैं, दो लाल हैं और चार पीले हैं, छः हो गए। यहाँ पांच लाल है, एक नीला है, छः हो गए हैं। और यहाँ पर चार ये वाले लाल हैं, दो हरे हैं, छः हो गए। यहाँ पर तीन जमा तीन हो गए, छः हो गए। तो ये एक एक्टिविटी है जिसको आपने खेलते हुए करना है। ये आप कोई भी संख्या नौ तक की संख्या ले सकते हो। ठीक है, अगर जैसे हमने यहाँ पाँच चुना है, मान लो छः पे बनाना है, तो आप क्या करोगे, छः बटन लोगे या छः सिक्के लोगे या छः बीज लोगे, उससे खेलोगे और यहाँ ये बनाना है। अब मान लो यहाँ पर आप एक चीज़ देख रहे हो, यहाँ जीरो आया है। जीरो का मतलब क्या है, इसके सारे के सारे जो बीज थे या बटन कह लो वो पांचों के पांचों चित्त आए हैं, पट इसका जीरो आया है, यानी कि पट कोई आया ही नहीं, तो उसकी जगह हम जीरो लिख देंगे। यहाँ है जीरो जमा पाँच, इसका मतलब क्या है, उसके चित्त कोई नहीं आया और पट पांच बार आए हैं, पांचों के पांचों आए हैं। ठीक है, इस तरह से लिखना है। ये हमारा पेज नंबर पचपन हो गया। अब चलते हैं हम पेज नंबर छप्पन की एक्टिविटी, बड़े ही मज़ेदार है, ध्यान से देखना क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर एक बुजुर्ग व्यक्ति है, एक लड़का है, दोनों में बातचीत हो रही है। यहाँ कुछ भैंसें बंधी हुई है, अगर मैं बड़ा करके दिखाऊं तो आप ध्यान से देख पा रहे हो, यहाँ खूंटे से भैंसें बंधी हुई है, ये उनके आगे चारा रखा हुआ है। ये बुजुर्ग व्यक्ति इससे कुछ कह रहा है, क्या कह रहा है आइए देखते हैं।
मैं जा रहा हूँ बाहर बाड़े में, भैंसों का ध्यान रखना, तुम्हें पता है ना सात भैंसे हैं। ठीक है, ये बुजुर्ग व्यक्ति इस लड़के को कह रहा है कि सात भैंसे हैं, तुमने इनका ध्यान रखना है, मैं बाहर बाड़े में, बाड़ा क्या होता है, खेत में, जहाँ बाड़ लगाकर खेत में कुछ उगाया हुआ है वहाँ जा रहा हूँ। ठीक है, ये क्या कह रहा है, ठीक है मैं देखता हूँ। देखो इसकी तरफ इंडिकेशन है ना, तो ये लड़का बोल रहा है ठीक है मैं देखता रहूँगा। उसके बाद देखो आगे क्या होता है, दूसरी पिक्चर को ध्यान से देखो। यहाँ देखो तीन भैंसें खड़ी है, एक दो तीन, तीन खड़ी है ना, हम देख पा रहे हैं। चार भैंसें बैठी है, एक दो तीन चार, चार भैंसें बैठी है, यानी कितनी होगी, तीन जमा चार कितनी होगी, सात। ठीक है ना, सात ही होनी चाहिए। अब थोड़ी देर खेल लेता हूँ, ये इसका ध्यान रख रहा था, इसने जोड़ लिया कि सात भैंसें हैं, तो कह रहा है मैं थोड़ी देर खेल लेता हूँ। उसके बाद देखो क्या हुआ, ये लड़का बॉल हाथ में ले रखी है, खेल रहा था। खेलते खेलते देखो क्या हो गया, शाम हो गई है। अरे खेलते खेलते काफ़ी देर हो गई, बाड़े में चलकर भैंसों को देखता हूँ। अब फिर वो भैंसों को देखने जा रहा है, तो देखते हैं क्या देखता है। यहाँ देखो बाड़ा बना हुआ है, भैंसें बंधी हुई है। अरे इस बार चार भैंसें खड़ी हैं, एक दो तीन चार, और पहले कितनी थी, तीन खड़ी थी, अब चार खड़ी हैं और तीन भैंसें बैठी हैं, एक दो तीन, तीन भैंसें बैठी हैं, यानी कि चार जमा तीन कितना हो गया, सात। लेकिन ये पूछ रहा है यह कैसे, यह कैसे हो गया। उसके बाद यहाँ देखो अपना जवाब दे रहा है, अच्छा पहले तीन भैंसें खड़ी थी और चार बैठी थी, इस बार चार भैंसें खड़ी है और तीन भैंसें बैठी है। ठीक है, उल्टा हो गया है ना। उसके बाद देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर भैंसें क्या कर रही हैं, या तालाब बना हुआ है, कुछ खड़ी हैं कुछ नहा रही हैं। तो यहाँ पर पेड़ भी दिख रहा होगा। अब अब पांच भैंसें घास चर रही है, देखो एक दो तीन चार पाँच, पांच घास चर रही है, यानी कि पाँच जमा दो सात, दो क्या कर रही है, नहा रही है। आम लगे हैं, उसे आम का पेड़ से आम दिख गए हैं, आम खाता हूँ। अब इसका मन आम खाने को हो रहा है। ठीक है, उसके बाद क्या है, आम खाने के बाद जब वो नीचे आ जाता है, यहाँ पर देखता है, अरे भैंसें कहाँ गई, बाहर तो दो ही भैंसें है, देखो एक दो, दो बाहर है, और तालाब में कितनी नहा रही हैं पानी में, एक दो तीन चार पाँच, पाँच भैंसें नहा रही हैं, लेकिन उसने इसे तो गिना नहीं, ये गिन रहा है। अब देखते हैं क्या लिखा हुआ है, क्या तुम बता सकते हो भैंसें कहाँ हैं, तो हम बता सकते हैं ना, हम इसका उत्तर लिखेंगे हाँ, क्योंकि हमें पता है ना कहाँ है।
हाँ, ठीक है, हाँ लिखोगे। उसके बाद क्या है, कितनी भैंसें तालाब के बाहर हैं? तालाब के बाहर देखो कितनी हैं, एक, दो, तो यहाँ क्या उत्तर आ जाएगा हमारा? दो। तालाब के बाहर कितनी हो गई हैं? दो भैंसें, ठीक है, दो, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेती हूँ, दो भैंसें, दो है ना तो भैंसें आएंगी, बीच में बिंदी स ए, ठीक है। उसके बाद कितनी भैंसें तालाब के अंदर हैं, चलिए देखते हैं तालाब के अंदर कितनी हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो कितनी भैंसें तालाब के अंदर हैं? पाँच। यहाँ लिख देंगे हम पाँच भैंसें। जब एक होती है तो हम भैंस लिखेंगे और एक से ज़्यादा है तो भैंसें हो गई। सारी कितनी भैंसें हो गई, कितनी भैंसें हो गई? दो बाहर है, पांच अंदर है, हम गिनते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो कितनी हो गई है? सात। तो हम यहाँ क्या लिख देंगे? सात, ठीक है, सात भैंसें हो गई है ना। अब क्या है, क्या भैंसें उतनी ही हैं? कैसे पता लगा, चर्चा करो। तो उतनी ही है ना, सात भैंसें थी, तो हम लिखेंगे हाँ। कैसे पता लगा? जोड़कर, फटाफट जोड़ा ना हमने, गिनकर जोड़कर या कुछ भी लिख सकते हो, जोड़कर, ठीक है। आगे क्या है, चर्चा करो। पहले क्या थी, पांच भैंसें बाहर थी, दो अंदर थी। यहाँ पर आप देख रहे हो, यहाँ पांच बाहर है, दो अंदर है, और यहाँ क्या हो गया, दो बाहर है, पांच अंदर हो गए। इस तरह से क्या है, हमारा पेज नंबर छप्पन का काम पूरा हो जाता है। अब चलते हैं हम पेज नंबर अगले पर, सत्तावन नंबर पेज पर। चलिए पहले तो हम देखते हैं क्या दिया हुआ है। एक एक्टिविटी है, यहाँ आप ध्यान से देख रहे हो, ये कुछ गाड़ी के पहियों के ऊपर कुछ अक्षर लिखे हुए हैं दोनों तरफ, ठीक है। इनको आपने फटाफट से जोड़ना है और जोड़ करके ये वाला जोड़ जिससे मिले उससे मिलाना है इनमें से किससे, और उसके बाद जितना यहाँ है जोड़ आया है उतना ही यहाँ से कोई संख्या होगी जो जोड़कर उतनी आएगी, मिलाना है। पहली वाला करके दिखाया हुआ है, ध्यान से देखो, तीन जमा दो, तीन और दो कितने हो जाते हैं, देखो तीन और दो पाँच होते हैं, ये पाँच के साथ मिलाया हुआ लाइन दिख रही है। और यहाँ पर तीन जमा दो वाला कौन सा है जो पाँच बनेगा, आठ और एक नहीं होते, एक जमा तीन पाँच नहीं होते, दो जमा छः नहीं होते, तीन जमा चार नहीं होते, चार जमा दो नहीं होते, लेकिन दो जमा तीन पाँच होते हैं। तो ये यहाँ से ऐसे मिल गया, ये यहाँ से ऐसे। बाकी के हमें खुद करने हैं, चलिए हम करते हैं एक एक करके। सबसे पहले क्या दिया हुआ है, चार जमा तीन कितने बन जाएंगे, सात, ठीक है। तो ये सात कहाँ है, यहाँ पर है, और इधर से सात कौन सा बनेगा, आठ जमा एक नहीं बनेगा, ये वाला नहीं बनेगा, एक जमा तीन चार हो जाते हैं, नहीं होगा, दो जमा छः नहीं होगा, तीन जमा सात ये हो जाएगा, यानी कि इससे साथ मैच होएगा। चलिए इसको मैच कर देते हैं हम अच्छे से। चार जमा तीन इससे मैच हो गया और ये इससे मैच हो जाएगा, ठीक है। आप इसको क्या कर सकते हो, ऐसे कर सकते हो, ऐसे लगा सकते हो, ऐसे लगा सकते हो और ऐसे लगा सकते हो, ठीक है। एरो लगाना चाहो तो, नहीं तो सीधी लाइन से भी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद देखो अगला क्या है, छः जमा दो कितना होता है, आठ। आठ कहाँ है, ये रहा। तो पहले हम इसको मिला देते हैं और यहाँ पर छः जमा दो, ये दो जमा छः, तो हम इसको मैच कर देते हैं। ब्लैक से कर देती हूँ, छः जमा दो आठ और यहाँ पर दो जमा छः आठ, ये हो गया। उसके बाद अगला देखो क्या है, तीन जमा एक चार हो गया, चार कहाँ पर है, ये रहा, और तीन जमा एक, एक जमा तीन क्या हो गया, चार। इन दोनों को मैच कर देते हैं हम, रंग बदल देती हूँ मैं। तीन जमा एक चार, ये रहा, और एक जमा तीन कहाँ पर है, ये रहा, ठीक है, इसको मैच हो गया। उसके बाद क्या है, यहाँ पर आप देखोगे एक जमा आठ नौ है, नौ कहाँ है, ये रहा, और आठ जमा एक नौ, ये मिला देते हैं हम। चलिए इसको कर देते हैं हम, हरे के बाद में लाल ले लेते हैं। एक जमा आठ नौ और आठ जमा एक नौ, ठीक है। उसके बाद देखते हैं यहाँ पर दो जमा चार छः यहाँ हो जाएगा और चार जमा दो छः यहाँ हो जाएगा। तो उसके क्या करेंगे हम, रंग बदल देते हैं पहले, इससे मैच हो जाएगा और ये इससे। इस तरह से हमारी ये सुंदर सी एक्टिविटी पूरी हो जाती है। उसके बाद देखो क्या है, आप इसे ध्यान से मैच कर लेंगे जो जिसके साथ मैच है। एक चीज़ और देखेंगे, हम किनारे पे देख रहे हैं, यहाँ देखो ये चार है और ये तीन है, कितने हो गए सात। ये पाँच जमा दो है, ये छः जमा एक है और ये क्या है सात जमा जीरो है। इधर ध्यान से देखना, ये देखो बटन पे तीन छेद हैं, ये चार छेद है, तो चार जमा तीन लिख दिया। ये दो छेद हैं और ये पाँच है, पाँच जमा दो लिख दिया, सात हो गए। ये छः हैं और ये एक बिंदी है, छः जमा एक सात हो गए। ये सात छेद हैं और इस पर कोई भी नहीं है तो सात जमा जीरो हो गई, ठीक है। अब हम चलते हैं आठ का खेल, ध्यान से देखना है। आठ का खेल, सोनू के पास आठ कंचे हैं, ये लड़का है, इसके हाथ में देखो कंचे हैं, कितने हैं, आठ कंचे हैं। ये देखो इसने कंचे से खेल रहा है। वह खेलने लगा दो कटोरियों का खेल। उसने कंचों को कटोरियों में इस तरह रखा। देखो ये कटोरी है, इसमें ये कंचे दिख रहे हैं, ये कंचे कितने हैं, ये चार लिखा हुआ है, चार इसमें है, चार और चार कितने हो गए, आठ। अब इस कटोरी में कितने हैं, यहाँ देखो कितने दिख रहे हैं, दो, और इसको गिनोगे एक दो तीन चार पाँच छः, तो कितने हैं, छः। हमने इसे गिनकर यहाँ लिखते जाना है। चलिए हम लिख देते हैं, यहाँ हो जाएगा छः और यहाँ हो जाएगा दो, ठीक है। छः और दो कितने हो गए हमारे, आठ, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पर कितने, आठ, यहाँ जीरो है यानी कि कोई कंचा नहीं है तो यहाँ आठ बन गए, ठीक है। यानी कि जहाँ कोई भी कंचा या कोई चीज़ नहीं है वहाँ हम जीरो लिखेंगे। उसके बाद यहाँ देखते हैं यहाँ कितने कंचे हैं, पाँच। गिनको देखोगे एक दो तीन चार पाँच, ये पाँच लिख दिया। यहाँ कितने हैं, एक दो तीन, तो यहाँ तीन लिख दिया। पाँच और तीन कितने हो गए, गिन के देखेंगे आठ, यानी कि पाँच के बाद देखो हम गिनते हैं ये पाँच थे, छः छः सात आठ, ऐसे भी गिन सकते हो। उसके बाद अगले में देखो कितने हैं, यहाँ पर सात कंचे हैं, सात लिख दिया, यहाँ एक है, तो टोटल कितने हो गए, आठ। ये हो गया हमारा कंचों का खेल, ठीक है। इस तरह से हमारा पेज नंबर 57 यानी कि सत्तावन नंबर पेज भी पूरा हो जाता है। इसमें आपने सिर्फ सीखना है और कुछ नहीं है। अब क्या है, अगला पेज है अट्ठावन नंबर, इस पे ध्यान देना है तुमने क्या लिखा हुआ है। तुम भी खेलो छः कंचों में ये खेल। ये छः कंचे हैं, यहाँ देखो ये छः कंचे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। तो हमने इन कंचों के साथ खेलना है। तो पहले में हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक कंचा डाल देंगे और यहाँ कितने डालेंगे, कितने बच जाएंगे, एक के बाद ये दो हो गया, तीन चार पाँच छः, यानी कि यहाँ पांच कंचे डालने पड़ेंगे। तो हम यहाँ लिख देते हैं साथ में, आपने कंचे भी सुंदर सुंदर बनाना है। यहाँ पर एक कंचा, यहाँ पर पाँच, टोटल कितने हो जाएंगे, छः। और आपने यहाँ पर छः, एक कंचा बना लेना है, अलग अलग रंग से बना लोगे। यहाँ पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, इस तरह से कंचे बना लोगे। अब उसके बाद दूसरा देखो हमने क्या है, इसमें एक कंचा डाला, अब हम दूसरे में दो कंचे डाल देते हैं। देखते जाना, यहाँ हम दो कंचे डाल देते हैं, यहाँ चार डालेंगे। देखो एक दो, यहाँ चार बना देते हैं, एक दो तीन चार, तो कितने बन जाएंगे, छः कंचे हो जाएंगे। आप ध्यान से देखोगे। अब तीसरे में हम क्या करते हैं, तीन कंचे कर देते हैं यहाँ, तीन कंचे यहाँ। चलिए लिखते हैं, एक कंचा, दो, तीन, एक, दो, तीन, तो टोटल कितने हो जाएंगे? छः। अब चौथे में हम क्या करते हैं, चार कंचे रख देते हैं, ठीक है। यहाँ चार कंचे और यहाँ पर दो, तो ये चार कंचे बनाते हैं, एक, दो, तीन, चार, और यहाँ दो, एक, दो, कितने हो गए? छः, ठीक है। उसके बाद हम अगले पे बनाते हैं, यहाँ पर हम पांच कंचे ले लेते हैं, यहाँ पर एक, पांच कंचे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और यहाँ एक, यहाँ बन जाएंगे छः, ठीक है। उसके बाद अगले में क्या करना है, अगले में हमने क्या करना है, पहले मैं रंग बदल दूँ। यहाँ पर छः कंचे ले लेने हैं, यहाँ जीरो, कोई कंचा नहीं, यहाँ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः कंचे ले लिया, यहाँ जीरो, छः बन गए, ठीक है। इस तरह से हमारा ये एक एक्टिविटी पूरी होगी। आप बना के देखोगे बड़ा मज़ा आएगा। इसके साथ साइडों में आप देखोगे, यहाँ आप ध्यान से देखना, हमारे पास हरी कितनी बिंदियाँ हैं, चार, और चार ही ये है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, आप साथ में यहाँ पर भी काम करोगे तो क्या लिखोगे, चार, चार, चार जमा चार कितनी हो जाएगी, आठ, यहाँ आठ लिख दोगे, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे यहाँ कितनी बिंदियाँ हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और ये तीन है, तो हम यहाँ लिख देंगे पाँच जमा तीन बराबर आठ। ये भी काम करना है। यहाँ पर हरी गिनोगे कितनी है, छः, और लाल वाली कितनी है, दो, तो कितनी हो जाएगी, छः जमा दो आठ। आपका ये इधर बाहर ही रहना चाहिए। उसके बाद यहाँ देखो लाल वाली कितनी है, सात, गिनोगे ना, सात जमा एक, ये भी कितना हो जाएगा, सात और एक आठ। ये कितनी है हरी बिंदी, आठ, और कोई वो बिंदी है नहीं दूसरी, तो ये आठ जमा जीरो आठ हो जाएगी, ठीक है। ये हमारा साइड वाला काम भी करना है। इधर भी इसी तरह आप करोगे। यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हो तो ये करोगे, मेरे वाले में थोड़ा सा कटा हुआ है तो ये काम आप खुद करेंगे। तो इस तरह से पेज नंबर अट्ठावन का काम पूरा हो जाता है हमारा, ठीक है। अब उसके बाद चलते हैं हम पेज नंबर 59 यानी कि उनसठ पे। आपने ये बड़े ध्यान से देखना है, अगर आप देख पा रहे हो, ये हमारे पास एक रुपये का सिक्का है जिसके ऊपर एक लिखा हुआ है उसको हम चित्त बोलेंगे, और जिसके ऊपर ये, अ, शेर का निशान बना हुआ है इसे हम पट कहेंगे। चित्त और पट का खेल खेलना है। आपने क्या करना है, ये दो लड़कियां हैं, ठीक है, एक का नाम है समीना, एक का नाम है सादिक, ठीक है। मैं इसका नाम लिख देती हूँ कि क्या क्या नाम है इनका। इसका नाम है समीना और इसका नाम क्या है? सादिक। ये दोनों एक खेल खेल रही हैं। इसमें इन्होंने क्या करना है, ये खेल आप बटन से भी खेल सकते हो, अगर एक रुपये का सिक्का है तो उससे। जब ये वाली चीज़ आती है तो इसको आप बोलोगे चित, और ये आती है तो पट। जब ये चित आती है तो आपने दस कदम आगे चलना है, यानी कि गिनती में दस, दो पे खड़े हो तो आप कहाँ पहुँच जाओगे? बारह पे। अगर तीन पे हो तो तेरह पे, ठीक है, दस दस कदम आगे बढ़ना है। अगर आपका पट आता है तो सिर्फ एक कदम चलना है। अगर आपका ये वाला आता है, ये वाला सिरा आता है पट, तो सिर्फ एक चलोगे आगे। मान लो आप सोलह पे हो और ये पट आया है तो आप सत्रह पे पहुंचोगे। अगर सैंतीस पे हो तो एक ये पट आया है तो अड़तीस पे चलोगे। तो ये आपको एक ये आ, खेलने के लिए ये दी गई है। इसके लिए आप क्या कर सकते हो, आपकी जो किताब है उसका आखिरी पेज पर ये एक्टिविटी बनी हुई है, आप उसकी मदद से भी खेल सकते हो। और जो सबसे पहले सौ का घर पार कर जाएगा वो विनर होएगा। एक चीज़ और है, जहाँ यहाँ आप देखोगे ये चिड़िया सी बनी हुई है, तो चिड़िया क्या है, आपको बोनस देगी। इससे आपको क्या है, जहाँ जहाँ चिड़िया मिलेगी वहाँ दोबारा से आपको बारी खेलनी है। एक बारी तो खेलोगे खेलोगे, एक बार चल रहे हो, लेकिन अगर आपका चिड़िया पे आ गया तो आप वहाँ दोबारा अपने चित या पट को खेलोगे। इस तरह से जो पहले सौ का आंकड़ा पार कर जाएगा वो इस गेम को जीत जाएगा। और ये बड़ा ही अच्छा खेल है, इसे आप लोगों ने खेलना है। आप अपनी किताब के आखिरी पेज पर, किताब को बंद करके आखिरी पेज देखोगे तो आपको सेम यही मिलेगी, जिसे आप बंद करके भी खेल सकते हो और बड़ा मज़ा आएगा।